इस्राइल पर इरान और हिजबुला की तरफ से अभी तक के सबसे बड़े हमले का खत्रा बढ़ता ही जा रहा है दरअसल अमेरिकी अखबार दन्यू यॉयॉक टाइम्स ने अपनी रिपोर्ट में खुलासा किया था कि इरान इस्राइल पर 15 अगस्ट 2024 तक जवा भी हमला कर सकता है लेकिन इस सब के बीच इस्राइल के उत्री बॉर्डर पर हिजबुला ने कोहराम मचा रखा है और अब ऐसा लग रहा है कि इसराइल के उपर इरान और हिजबुला की तरफ से डबल अटेक होने जा रहा है दरसल इसराइली सेना को इस बात की पुखता जानकारी मिल चुकी है कि हिजबुला की राडवान फोर्स उत्री इसराइल पर जमीनी हमला करने की तैयारी कर रही है IDF का कहना है कि राडवान फोर्स के पास उत्तर में खुसकर सेटलमेंट्स में अपना जण्डा लहराने और उस इलाके को आग के हवाले करने की ताकत है और ऐसे में हिजबुल्ला को किसी भी सूरत में हलके में नहीं लिया जाना चाहिए लेकिन इसराइल पर कोई बड़ा हमला करने से पहले हिजबुल्ला हर सेकंड में उत्री इसराइल को अपने हमलों से दहला रहा है और अब इसी कड़ी में हिजबुल्ला ने हर एक मिनट में उत्री इसराइल पर छे बड़े हमले किये हैं जिस से इसराइल तहला हुआ है हिजबुल्ला का कहना है कि ग्यातौन में बने नए 146 वी डिवीजन के हेड़क्वाटर को ग्रेड रॉकेट के इस साल वो से उड़ा दिया गया हिजबुल्ला का ये भी कहना है कि उसने 12 अगस्ट 2024 की सुभा इस हमले के बाद मेतूला सेटलमेंट में कई राउंड रॉकेट और गोला बारूद दागा है और इस हमले के कुछ घंटों बाद सुमाका मिलिटरी साइट पर गोला बारूद से हमला किया गया और शाम होते होते करीब 7.15 मिनट पर हिजबुल्ला ने हनीता मिलिटरी साइट के करीब इसराईली सैनिकों के ऊपर बड़ा हमला कर दिया हिजबुल्ला के मुताबिक इस दोरान अल-अलम मिलिटरी साइट पर भी हमला किया गया है और अल-मलीकिय साइट पर तो सीधे रोकेट हमला किया गया जिस से IDF को भारी नुकसान हुआ है मैं हिजबुल्ला के इन हमलों के बीच इसराइली सेना के चीफ अव स्टाफ लेफटिन जनरल हैर्जी हलेवी ने IDF की एक बड़ी बैठक की है जिसमें उन्होंने कई मोर्चों से युद्ध की योजना को मन्जूरी दे दी है हलेवी का कहना है कि हम उच्च स्टर पर युद्ध के लिए तयार हैं बड़ी बात ये है कि इस मीटिंग में IDF के डिप्टी चीफ, इंटेलिजन्स हेड, ऑपरेशन के डिरेक्टर्स, उत्री कमांड के मुखिया और एर फोर्स के हेड ने हिस्सा लिया था आपको बता दे कि इस मीटिंग के पीछे एक बड़ा कारण है, वो ये कि 12 अगस 2024 को अमेरिकी फॉक्स न्यूज ने अपनी एक खबर में कहा कि इसराइल पर अगले 24 घंटों में इरान और हिजबुला की तरफ से हमला हो सकता है, जिसके मद्दे नजर IDF ने ये मीटिंग ब दोर में हैं, तेहरान और बेरूट से खत्रा हकीकत में कभी भी बदल सकता है, और सभी को इसके बारे में तैयार रहने के लिए बताना जरूरी है, और सतर्पता का मतलब ये नहीं कि हम खौफ और देहशत में हैं वहीं इस सब के बीच इरान के ऊपर इंटरनेशनल प्रेशर बढ़ता ही जा रहा है, ब्रिटेन, फ्रांस और जर्मनी ने संयुक्त रूप से एक बयान जारी करके इरान को चेतावनी दी है, कि वो इसराइल पर हमलान ना करे, जिससे पूरा इलाका एक बड़े युद की च पेट में आ सकता है। आपको बता दे कि ब्रिटेन, फ्रांस और जर्मनी ने कहा कि अगर इरान ने इसराइल पर हमला किया, तो वो अपने करत्यों और शांती और स्थिर्था को खत्म करने की जिम्मेदारी लेगा। आपको बता दे कि इरान से बढ़ते खत्रों को देखते हुए इसराइल काफी चोकनना हो चुका है। और इरानी अटैक को लेकर अमेरिकी अधिकारियों ने भी कहा है कि इरान की तरफ से इस हफते हमला हो सकता है। इसको लेकर अमेरिकी राश्वपती भवन के प्रवक्ता जॉन किर्वी का कहना है कि हमारी चिंता साज़ा है और हम अपने इसराइली समकक्ष को बताना चाहते हैं कि ये इस हफते हो सकता है। आपको बता दे कि जॉन किर्वी ने साफ कह दिया है कि अमेरिकी इरानी हमले के लिए पूरी तरहा से तैयार है। किर्वी के मताबिक हालिया दिनों में अमेरिका ने मिडलिस्ट में अपनी मौझूदगी को और ज्यादा बढ़ाया है। और ये मौझूदगी 13 से 14 अपरेल 2014 को हुई इसराइल पर हमले से 20 ज्यादा है। अमेरिका का कहना है कि हम इसराइल के ऊपर दोबारा अपरेल जैसा हमला देखना नहीं चाहते हैं। लेकिन अगर ये होता है तो अमेरिका इसराइल की रक्षा करेगा। 1,2, 1,2,1,1,1,2,2,1,6,2,3,1,2,1 2,1,2,1,2,2,1,2,2,1,2,1,1,2,2,3,終ό alltså यार्ण П rumors म सेंगे हुट . 4 ,1,2,2,2,0-2,3,1,1,2,2,1,2,2,1,1,1 . , 16 listening है कि मैभे हैं कि अ स्टेशफे फींग एच जवेस्ट अवचान टारावाटना नाव तो एजा कि इसे घुट में एव नवचा करे लिन I think we've proven time and time again that we're going to support israel इप्ष्धोर्य फुर्षित अो झाल